आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ तो इसकी value अगर हम solve करेंगे तो आएगी 3 carbon atoms है हमारे पास माइनस hydrogen atoms 4 है और hydrogen atoms 2 है तो यह 6 by 2 प्लस nitrogen है नहीं तो 0 by 2 प्लस 1 यह क्या हो जाएगा हमारे पास यह आएगा 1 तो double bond equivalent 1 आया है ताट मींस इसमें आ तो एक ring present है या एक double bond present है अब हमें जो structures बनाने को बोला है उन्होंने का है cyclic isomers तो that means हम जो ring वाले isomers है वो लेंगे तो एक ring बनाने के लिए कम से कम 3 carbons तो चाहिए तो 3 के 3 carbon atoms रोंगे वो हमारी cyclopropane बना देंगे तो यह हमारी ring होगी इसमें अब hydrogen atoms कैसे लग सकते हैं कि एक CL यहाँ पर और एक CL यहाँ पर दो adjacent positions पर यानि की 1, 2 पर या फिर इसमें ऐसे भी हो सकता है कि जो हमारा यह cyclopropane है इसमें जो hydrogen atoms है वो ऐसे लग जाए कि दोनों ही एक ही carbon atom पर लाइक देस तो यह क्या हो जाएगा 1, 1 position तो यह दो ही positions possible है rest अगर यहाँ पर आती है हमारी दोनों halogenes यहाँ पर आती है तो भी 1, 1 position ही मानने जाएगी similarly यहाँ पर अगर हम क्लोरीन लगाते ही यहाँ पर छोड़के तो वो भी 1, 2 position ही मानने जाएगी that means इसके सिरफ 2 isomers है जो cyclic possible है 2 cyclic isomers 4, CL, 2 जो हमने यह दो बनाए है that is this one and this one तो जो हमारा answer हो जागो हो जाग option number 2 that is 2 cyclic isomers are possible thank you